तैंक यू बाद बाद शुक्रिया तैंक यू सो मच तैंक यू सो मच आप जैसे लोग हो तो मेरा मन करदा उधर मुझ करके ना इधर ही मुझ कर खड़े रहा हूं हमेशा सच में इतने खुबतुरत इतने लाजबाब लोग अगर हो तो कविता का आनन्द दुगना हो जाता है वो पूछे कैसे और आज तो खास बात ये है कि जो कविता जो है जी वज़र साब ध्यान दीजेगा कविता जो है आज जो सुनाई जाएगी कवी सुनाएंगे और कवी लोग ही सुनेंगे ये बहुत कम होता है और अगर मौका पड़ गया न तो इधर भी कवी अधर सुनाने वाले मौजूद है तो मौका लगने की बात है यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया तैंक यू सो म जो हमारे साथ लाजवाब टीम मौजूद है कवियों की उनसा तारुफ कराना चाहूंगा सबसे परिचय कराना चाहूंगा देश-विदेश में ये लोग जाते हैं कवीता सुनाते हैं और सबसे खास बात है कि हिंदी का मान बढ़ाते हैं तो आज मैं इन सबका कविता के साथ हिंदी का भी जो माईने समझाते हैं वो हमारे साथ अरुन जैमनी जी मुझूद है और जो एक-एक शब्द इंका जो है ऐसा हर्याना से आते हैं और यह मत सोचिएगा कि ये सिर्फ कविता प्रेम की भाशा भी समझाएंगे प्रेम को भी बताएंगे और मौक से लेकर पुष्टी के दाओं तक सब जानते हैं इसलिए अरुन जैमनी का हम यहां पर बड़े-बड़े मन से त्वागत करते हैं तैंक यू स्वामच बहुत शुक्रिया बताओ प्रतीक जी भी कमाल है हर्याने के आद भी से कह रहेंगी प्रेम समझाओ प्रतीक जी हमारे चीरा के हमारे ब्या के बाद होता है त्वाध कर ले तो हम तो पीड़ी लटके मिलते हैं है अच्छा त्वरिया देगा प्रेमी ने प्रेमिका को जैसी सीने से लगाया तो प्रेमिका बोली तेरा दिल बड़ा कुरकुरास है अरे बोले दिल कुरकुरा को या तेने बीडी का बंडल तोड़ दिया अचा हमारे यहां जो पुरुष और महीला का जो ओसत है अभी भी सबस्यादा गड़बड हर्याने में यह जी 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 कोशिश होगी काफी ठीक हो गया लेकि नभी भी पुरुष ज्यादा है महीला है का हूँ है छोड़ों के ब्यान ही हो रहे वह एक चालीस साल की उमर तक ब्यानी हुआ बहुत दुखी हो रहा था अपने दोस्से बोला यार मैंने तो लगाए मेरी वाली ब्रून अत्या में मारी गई हुआ जाँ है सर यह तकलीव है हमारी यह तकलीव और बढ़ जाती है जब olympic हो चैरा ओलम पिक हो चैसाक्षी मलीक चैसा दीपा मली आजे विश्व सॉंद्र अव्थ बिर मेरी प्रत्योंगिता हो जब हरियाने की छोडिया पदक लेकर आती है तक लीटा प्रतीक जीने हिंदी की बात करी है तो मैं आपको हासरस की प्रेम कविता सुनाता हूं इसमें मैंने बहुत बड़े कवियों को लिया है सुन्दर वर्णन में उसका ध्यान चाहूंगा अपन्त की कविताओं सी कोमल कुंतल बिखराती है पदमा करके चंदों सी इतराती, बिहारी के दोहों सी कटीली छबीली, रस खान के सवईयों सी रसीली, जाय सी की पदमावत का प्रेम ज्यान पिये, प्रसाद की कामाईनी का सौंदरे बोध लिये, चेहरे पर दिनकर की कविताओं सा तेज, और विद्यापती की राधा को अप यह कह रहे हैं एक बार हो, रोडवेस का बस कौन सी रोडवेस कहां की थी यह पताईएगा, मैं आपको बताता हूं दरसल, खुर्जा, खुर्जा के आसपास जो रामिलाएं होते हैं उसे पंड़ जी मंच पर खड़े होते हैं, वो बताते रहते हैं रावन तू ये कह, अंगत से का, अंगत तू रावन से कह, कि हे रावन तैने सीता का हरण करके ठीक नहीं किया, सीता मा जगद जन्नी हैं, वो हम सब की मा हैं, राम साक्षात विश्णू के अवतार हैं, अभी भी समय है तू चेत जा और मा सीता को वापिस लोटा दे, अगर तैने ऐसा नहीं कह तो तरी खेर नहीं अब इतना लंबा डायलोग अंगत बूल गया बुला हे रावन जैसे से पंड़त जी कह रहे हैं वैसा वैसा कर दे तो एक ऐसी ऐसी लड़की रोड़ वेस की बस में चड़ी रोड़ वेस की बस में चड़ी अचानक ब्रेक लगी और गोद में जा पड़ी लड़के को इतना आया स्वाग क्यों जोर से चिला ड्राइवर साब धन्यवाद लड़की बोली फाल तु मत चिला उधर को सरको अजीब बेफकुफ है तेरे उपर गिरी मैं और धन्यवाद ड्राइवर को प्रेम के इतिहास में यहां से शुरू एक नई खुराफात यह थी हमारे हीरो एरोईन की पहली मुलाकात दोनों के दिन ते खेलने खाने के और उपर से दोनों हरियाने के दोनों के नैन मिले कमल के दो फूल से खिले नैन मिलते ही मूँ खुले और बातचीत का सिलसिला निकल पड़ा बस तो डिपो में खड़ी हो गई और उनका प्रेम चल पड़ा नए नए अनुराग में और जवानी की आग में एक दिन दोनों बैठे ते गाउं से दूर एक बाग में लड़का बोला दिखे है यह जो तेरी जोड़ सी गेरी गेरी आंक्स है ना उसने जोड़ी देखी बिचरन है यह जो तेरी जोड़ सी गेरी गेरी आंक्स है ना जी करेशन में डूब जाओ पर मैं के करूँ मैं तो बापू से पहली कही थी मैंने तेरणा मद सिखाओ तेरणा तो एक बलास है तेरी आख देखके पता चलक डूबना भी एक कलास है मावस की राज जिसे तेरे गाल और पूर्ण मासी की चांदनी भी खेड़ते तेरे बाल लड़की बुली रहे क्यों आकास्यों पांदर रहास है बाल की जेगे गाल और गाल की जेगे बाल कर रहास है लड़का बुला रहे के करा तरी सुंदरता देखके इतना फूल गया कि उपमाओं का करम ही भूल गया कि खेर बिलकुल बिलकुल भूब की चिलं में धरे जलते अंगारे से होट बोल ये तो 20 फोट ना बोल लयेतो काड़े में लड़की बोल ली रहे इन बात में तो कोई भी खो सकेसे इतना मीठा मत बोल मेरे सुगर भी हो सकेसे और कवियों के प्रेमी प्रेमी का बैठते होंगे सागर किनारे रेत में हमारे तो हरी आने के थे इसलिए बैठे दे गन्ने के खेत में प्रेमी बोला, आस तो जी करा से मैं भी थोड़ा जूम लूँ, तू हाँ बरै तो तुन चूम लूँ, उसने यही सवाल पूचा आठ दस बार, पर बेकार, प्रेमी गुस्थे में बोला बहरी है कि प्रेमी का बोली तुँ मेरे उपर गुस्थार क्यों तार रहा से हैं, मैं तो बहरी में पढ़ती हैं यह कि लखवा मार रहा से बोले कल से यहां नहीं मिलेंगे कल से मिलेंगे टीले पे आगले दिन लाठी खड़ाता हुआ प्रेमी आया लंगडाता हुआ प्रेमी का देखकर मुस्कुराई बोली आस तो बहुत लेरा रहा से मैंने लगे मां से मारे ब्या की बात करके आरा से प्रेमी बोला हाँ मने मां से बात करी थी पर के एक रूमा ने बापू से बात कर ली और बापू ने दो चार पहलवानों से बात कर ली और उन्होंने दस मिट में मेरी हालत कर दी कि मां नहीं लाठी मेरे हाते में धर दी मैंने लगए यही गुल तेरे गर में भी खिलेंगे प्रेमी का बोली फिर तो टीला भी छोड़ अगली बार अस्पताल में मिलेंगे क्योंकि मेरा भाई भी तरते बात करेंगा प्रेम कता और परवान चड़ी कुछ इस तरह से आगे बढ़ी प्लास्टर चड़े थे पाउं पे पट्टी ललाट पे दोनों पड़े थे अस्पताल की टूटी खाट पे आगे के द्रिश्य घंगोर प्रेम से भरपूर रहे थे एक एक आखे पट्टी बंदी थी फिर भी एक दूसरे गूर रहे थे तभी आधमके दोनों के माबाप रिष्टेदार बोले माननोंगे नी इप भी करने सवां खेचार प्रेमी बुला किस ख्याल में गुम हो चार का आप तो रह रहे हैं दो लड़के की मा बोली यह तो ना मानना है तमी मान जाओ यह तो पतानी के कर जांगे जो इब भी बाज नहीं आ रहे इन्हें दूर मत करो यह बालक मर जांगे लड़की के रिष्टधार बोले यह कलेश फटापट निम्टाओ अ अच्छा ब्याको कलेश हर्याने में कह सकते हैं बोले यह कलेश फटापट निम्टाओ चलो बाहर ना आओ खतम करेंका राग बार चोकिदार ताप रहासे आग इन दोनुँ आके वहीं फेरे कर वाओ हम अपनी छोरी नठा रहें तम अपना छोड़ा ठाओ अब उनकी शादी का आखो देखाहल दिखाता हूं फीर एक किस्तरे पढ़ बताता हूं कविता का अंतिम दृश्चय है जै फिर एक इस्तरे पढ़ है बताता हूं ध्यान से सुनो कहानि उस रोज की दोनों के मामाओं न चोकी दार दूर खड़ा ठंड से कापता वह बड़बड़ा रहा था और एक रिष्टेदार बड़बड़ा हट के बीच-बीच में स्वाह बोलता जा रहा था दूला दूला दूलन भी बिल्कुल नहीं शर्माए दोनों एक एक टांग से फेरे ले रहे थे इसलिए साथ की जगह 14 चक्कर लगाए इस तरह दोनों को जिन्दगी भर की जेल हो गई और ये प्रेम कहाने भी अन्य प्रेम कहानियों की तरह फेल हो गई मौहाल का फाइदा उठाइए प्रता पॉद्दार जल्दी जल्दी मंच के ऊपर आजाईए बना बनाया खेल है इसी का लाब उठाइए मंच में बस योही शुरू हो जाईए साहिज का तो करलू उठाइए यो तरह अच्छाइए श॥रू करलू इसको साहिज का तो करलू ठाइए बजय है नहीं वालों तब पहली मंच बहुत दूसी मंच भई सर इन में सबसे जादा नीच मेह ही हूँ देख लो आग जो दूसरे साइड से लानी पड़ेगी भाई साब कह रहे थे महरा अरयाना अरयाना इस मंदारी बाली बात बताओ यह अरयाना पहले अमारा ही था यह था था अभी का यह बीडी पिया करते थे अमने लग करती है हरयाने का आदमी के साब हमारे हरयाने का यह हमारे हरयाने में ग्यान हरयाने का आदमी दूर से दिखाई दे जाता है उसके हरकतों से अब कभी तीर्थ में चले जाई है आदमी लोग नहा रहे होंगे इसनान कर रहे होंगे एक ने डूपकि लगाई नाग पकड़ के हरियोम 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 समझे लो ऊत्तरा खंड का होगा दूसरे ने नाग पकड़ के लगाई हराल गंगे हराल गंग उत्तर परदेश का होगा हर्याने का उरत तुर की बाई बड़ा थंडा पाणी है मरवादिया साड़े ने उसे नहीं पता हरियों कोन है तो ये हरिया ने का अपना रंग है प्रहम मोभद की बातें कर रहे थे प्रहम मोभद इसको किया समझा हुए ये तो बिचारे प्रहम मोभद तो हमारे जमाने में होती थी क्यों सेस जी अब कहां यह थै नहीं मैं बता रहूँ नहीं तुम भी बहकाये जा रहे हो तुम अपनी फ्रेंड के मोबाइल में पैसे तुम डलवाते हो बात वो किसी और से करती है आज कल के लड़के कोई लड़की जरा सी हज़के बात करने लग जा तो समझते प्यार हो गया तो गलियों में गाते हैं मुझे मेरा मन डोले दो दिन बाद वो फटकार देती है तो फिर मू लटका के खड़े हो जाते हैं फिर वहां लिखते हैं सारवजन के सोचाले में टीना ही लव यू इनको यह वरोज़ा रहता कि टीना और कहीं जाए चलने जाए पर इसे पढ़ने के लिए जरूर आएगी सर प्यार मबद हमारे जमाने में होती थी अब क्या रह गया मोबाइल का खेल रह गया क्यों सेज जी है हमारे लव लेटल लिखे जाते थे मेरी प्यारी कंबो दिल के हालात पिर नीचे तेरा प्यारा गुंटू लाज अब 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 उसके उसके घर फैंकने जाते थे बड़े मुश्किल होती थी कही बार तो गली में कुटके लोटते थे तो यह बोल बनाई फैंक दी वक सामको जूते चल गए शरमाजी के आप फैंकी और बर्माजी के आगर गई यह अब क्या रह गया है तो यह मोबाईल है शुरू हुआ कहीं बैटा उनना है कहीं गहले में बैठी हुई है वाउँ शुरू हुए ना है माहा है माहा है हो गया प्यार वह प्यार था बाइसाब हमारे जमाने में साधी से पहले लडकी नहीं दिखाती थी मैं गलत कह रहा हूं गलत नहीं हाँ एक खलीबा और भी बैठे हुआ है साधी से पहले लड़की नहीं दिखाते थे सर प्रतीक जी अब तो साधी से पहले सब कुछ हो जाता है विचारी साधी रह जाती है करने के लिए सर यह सचाई है मेरे साधी वाले आएं देखके चले जाएं मैंने कह यार कोई फोल्ट है तो मैंने घरवालों से कहा मैंने कि मैं लड़की देखूंगा वह ले तू कह देखा है का मने देख ली मिभापठे हो मेरी रही है देख तुमने दी मुझे दिखाने ले गए ऐसे सीन ऐसे लड़की खड़ी ऐसे में खड़ा ऐसे वहने वाले ससुर्जी घड़े जो बाद में नहीं हुए पंगा पढ़ गया ता ना तो वह हमें छोड़के चलेगे के लड़का लड़की थोड़ी देर बात कर देंगे आदा घंटे तक पिंड्रॉप साइजेंस रहा ना बो पिर आखिर में ने इंद्ध की मैं का बहन जी अब कितने भाई बहन है कैसी बाई साब तक तो दो थे पर आप और आजाएंगे तो तीन हो जाएंगे ऐसे ही बैका देते थे बिल्कुल हीरों जैसी है यह समझेले महमा चौधरी जैसी है फिर भी सुहागरात को हाथ कांपते गुवट उठाने में करके महमा चौधरी की जगे मेंदर सिंग चौधरी नहीं निकल जा लेकन फिर भी मैं एक लाइन कहना चांगा मेरी नई सुने मैंने बहुत देशों की यात्रा किया मैं गारंटी दे सकता हूं इस बात की कि जितनी उत्तम बैवाहिक संस्था अपने हिंदुस्तान की ए ऐसी नकेशी देश की है अब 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 अबना देश में चितर है अभी मेरा ये बच्चा बैटा हुआ है सरदार अब अब इसके बाद और क्या सुना होगा अब रहन तो नहीं एक सुना हुआ कि उसकी मांग भरूगा जरूर अब अब बड़ी मुश्किल होती है सरदार की मांग भरना हां बहुत समान लगा होता है तो दरसल का एक सरदार जी को सेर में गाटा हो गया उसने का है कि यह सुना ना चरूर एक सरदार जी को सेर में गाटा हो गया अलांगे जाला ये वी एक जोकी है सेवर में घाटा ओगया घाटा कैसे पूरा हो गलत काम कुछ करना ही सकते अच्छा एक बात पताना चाहता हूं अच्छा इंद्धा हो तो इमंधारी से पूरा देश घर बैटके ताली बजा के बताना मुझे आज तक किसी सर्दार को आपने भीक मंगते हुगा नहीं देखा ह मैं इस बात पर जादा उठाना, कि मैं तो भगवान से प्रार्थना करता हूं, कि इस माइने में पूरा देश सर्दार हो जाए। सर्दार जी बैटे हुए, सोचरे घटा कैसे पूरा हो, तो एक बच्चा गुम रहा, सर्दार जी के दिमाग में स्कीमा गई, इसको करते हैं किटिनप, इसके बाप से मगाते हैं पैसा, अपना घटा पूरा, यहां बेटे बहुत हैं, अंकल जी बहुत हैं, अच्छा अंकल ज जाएगा, दसकत, एक सर्दार, और चिट्टी फोल्ट करके उसी को पकड़ा दी के लिए अपने पापा को दे देना, लेकर सेज जी, पैसे आए, वो ही बच्चा लाया, सर्दार जी निकिने, पांच लाग, वो बच्चा वोला पापा ने चिट्टी दिया, चिट्टी खोल सर्दार को चौड़ दीया जया, दसकत दूसरा सर्दार, प्रती जी, प्रती जी, इसमें एक मैसेज है, और मैसेज आप अप सब के लिए मेरे यंचप्स बैठे हुए, पूरे देश के लिए मैसेज है, और इसमें मैसेज यह हैं कि दूसरे सरदार को यह पता लग गया पहला सरदार संकट्री और यह के पास मदद पहुंचने चाहिए है अब प्रता पॉस्दार की यही खासियत यही खूबी है कि वह अंत में कोई ना कोई मैसेज छोड़ देते हैं बहुत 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 शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया जी बिल्कुल सही कहां जो तीसरे ख्यलाड़ी आने वाले कभी आने वाले हैं उनका नाम है वेद प्रकाश वेद आप सभी को होली की बधाई देता हूं सरदार जी ने बहुत सुनाया वो पहले चिठ्थिया लिखी जाती थी फिर मैसेज दिये जाने के फॉन पर अभी 14 फरवर ही गई एक प्रेमी अपनी प्रेमी का का हातों ही पिट लिया मैसेज के चक्कर में वो शॉट में चल रहा है था पूरी स्पेंग तो लिखते नहीं प्रतिक जी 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 शॉट में लिख देते हैं लिक रहा था लव यू जानू लिख दिया लव यू जैनि यू अभी तो अभी तो दिल्ली में चुना हुए फाब एक मैंने नया नाम दिया जो भड़काउ भाशन देते दंग को लिए इस पहली बार ऐसा हुआ है कि चुनाओ पहले हुए दंगेबाद में हो गए क्या बात है तो मैंने नया नाम दिया जो लोग भड़काउ भाशन देते हैं जिनके कारण ये दंगे हुए पिछले दिनों मैंने उनके लिए नाम दिया दंगेज खान वो चुनाओ में आये भाशन दिया दंगे हो गए साब दिल्ली पड़ी शांत थी एक कश्मीर जहांके नेता बंद कर दिये जो जल रहा था वहां शांती हो गई इससे एक बात पता चलती है अगर नेता को जनता से दूर कर दिया जाए तो जगे हमेशा शांत रहती है लीजिया मैं आदमी की सलाएं देने या आदत पर एक छोटी सी कविता से शुरुवात करता हूं आपके मंदर अंजंग के लिए अरुन जी आपको यहां बहुत सलाएं देते हैं आपको समर्पिते पंक्तियां जब जब डेड़ साल के अंदर ही मर गई इनके मित्र की जब डेड़ साल के अंदर ही मर गई इनके मित्र की चौथी घरवाली तो इन्होंने दुख प्रकट करने के बजाए उसको सलाएं दे डाली कि खराब मुकदर से पीछा यूं न छुटेगा हर चार महीने बाद घुर चड़ी अपनी घोड़ी खरीद क्यों नहीं लेता किरा चार महीने बाद वो गोड़ी भी मर गई तो इनकी ऐसी सलाए होती है और होली तो रंगों का त्योहार है और मैं ऐसे रंग की बात करता हूं जो आदमी के मन में होता है जो नहीं होना चाहिए मन के काले रंग की बात करता है और देखें मन का काला पन बताने के लिए मैंने क क्वात बात अच्छी लगति रहेगा आनंद करेंगे आप घर काला आदमी उसका काला पन बताने के लिए मैंने कितना है मिझेपक आप में काला द्सक्राइब दोवल अफ्रेज pracने मैं । पहाड़ी कवे का परदादा कोयल संपरदाय का दादू बंगाल का काला जादू तार कोल जिसके पैरों में भक्ति बाव से पसरता हो कोयला जिसका रूप रंग देखकर सदियों तक जमीन के नीचे बैठ करता पश्या करता हो जिस दिन उस काला नुभाव के दर्शन हुए जमीन थमी रह गई अब इससे ज्यादा और क्या कहूं इतना कहने के बाद भी मेरे पास शब्दों की कमी रह गई कि शादी शादी होते ही माबाप को धक्के देकर बाहर निकाल देने वाली अवलाद जैसा कपूत कुल मिलाकर इतना काला जितनी किसी ब्रश्ट नेता की करतूत कुल मिलाकर इतना काला जितनी किसी ब्रश्ट नेता की करतूत एक दुकान पर गया ना शर्म ना हया बोला फेर एंड लॉवली है दुकानदार ने जैसे ही गर्दन इनकार में हिलाई तो कहने लगा फिर चैरी बिलोसमी दे दे कम से कम चमक तो बनी रहेगी भाई यह ब्हुत बlar शुक्रिया रहा है या नही और है काँ इसे ब्रश्ट भात-उल्य लगार को तो शुक्रिया थैंकीव समच अगले कवी कवी जो है बहुत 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 है लेकिन दो मॉला जाता हूं सुदीप भोला साब. किए 넌 ते था से ठुं अछे पूली की रंग बन ioèई देवर भावी जीजा साली का ये सबसे बावन पुनीट्टियोहर है और असीम अनुकम्पा हे मुझ पर इस्वर की बहुत करपा है मुझ पर इसवर की किपा से मेरी एक साली है ठी 50 white need ya इश्वर मेरे ससुर का नाम है अभी होली की चुट्टियों में साली सहेवा आने वाली थी कि जी जाए जी होली हाँ आपके साथ मनाएंगे मैं यहाँ कभी सम्विलन करने आ गया और प्रतीक भाईया वहाँ पे आने वाली थी साली साली तो आईनी साला आ गया अब क्या हुगा वो एक गीस ना देता हूं छोटा पाली स्वागत है गर्वाली को भी आके ले गया जिसकी शादी हुई ना हुई सगाई और और फिर बात रूम से मंजन ले गया क्या बात है क्या जोड़ा है दरसल क्या है मंजन पतंजली का था और साला मेरा बाबा राम देब का भक्त है दिन भर अनलोम बिलोम करता है दो पैकेट लगते हैं अनलोम बिलोम और फिर पाथरूम से मंजन ले गया घरवाली को भी आके ले गया ऐसी जिन्दगी से अच्छा मर जाना जाते जाते भी ना बोला जीजू आना और सारे चात गया रस गुले करके ठंडाई के कुले खाली बोतल करके धकन दे गया घरवाली को भी आके ले गया साला पैथे खाले टंशन दे गया घरवाली को भी आके ले गया अन्त देखना के ना तो साली ही मिलीना घरवाली हाई हाई दर्द है पूरा दर्द है इसमें पीड़ा देखा आप के ना तो साली ही मिली ना घरवाली उस पे पॉकेट भी कर गया और चौकीदारी काम ना आई उसने ऐसी कला दिखाई दो माईने का वेतन ले गया घरवाली को भी आके ले गया वाइन प्रम फिर से सोना दूंगा यहीं और जो आपने रोशनी की है वो निश्चत तोर से चिराग से ही आ रही है और चिराग जी आप आईए और मंच समालिए चिराग जैन साथ होली की बहुत बदाईयां सुधीप की दुड़दाशापर में उसे समवेदनाय प्रकट करता हूं वाह होली दर असल ब्रज का तयोहार है और इसलिए होली के मौसम में जब ट्रंप जी आए तो उने अगरा भेजा गया जब वह वापस लौट कर आए तो मोधी जी ने उनसे अगरा कैसे लगा तो ट्रंप जी ने उनसे सवाल किया जिस ने अगरा देखा है वो इस पीडा को समझे मोधी जी ने पुछा ट्रंप साहब आगरा कैसा लगा बोला कैसा लगा यह तो छोड़ो यह बताओ असली पंची पेठे की दू कान कॉन सी है तो पक्का अगरा के है यह बत्का प्रज पूरा अलग संस्कृती को जीता है साथ हाजी वह चौवे जी दूसरे चौवेशी को शेर सुना रहे थे वाभ चिअ अब प्रज में सुनो शेर अरे गजब है भाई बुले सहाब, एक सायर हतो मीर बाने शेर सुनायो और चौवे जी सुनो कि बवाए बजम में बजम ही बोलेगा हूँ वही बोलेगा बवाए बजम में इत्ता तो मीन ने देखो फिर बाके बाद चरागन में रोस नी न रही चौबे प्रतीक जी अरे बंता ही नहीं है काम तो ब्रज का एक रसिया सुनाते हैं जी स्वागत है रसिया कि फागुन की फूली फुलवारी होली खेलो रसिया और रसिया थोड़ा आदूनी को गया है कि फागुन की फूली फुलवारी होली खेलो रसिया खेलो रसिया हेलो हेलो रसिया फागुन की फूली फुलवारी होली खेलो रसिया शरद पवार ने महाराष्ट्र में ऐसी भांग पिलाई शरद पवार ने महाराष्ट्र में ऐसी भांग पिलाई कॉंग्रेस की गोदी बैठा बीजेपी का भाई एनसीपी की मार दुधारी होली खेलो रसिया खेलो रसिया, हेलो हेलो रसिया फागुन की फूली फुलवारी होली खेलो रसिया दिल्ली में तो कॉंग्रेस की सूख गई पिचकारी दिल्ली में तो कॉंग्रेस की सूख गई पिछकारी BJP के गुबारे की बना दई गुबारी BJP के गुबारे की बना दई गुबारी जाडू सूत सूत के मारी होली खेलो रसिया जाडू सूत सूत के मारी होली खेलो रसिया खेलो रसिया हेलो हेलो रसिया फागन की फूली फुलवारी होली खेलो रसिया और रसिया में सारी दुनिया की बातें कही जा सकती है तो मैं कुछ मैसेज्ज देता हूं कि जिसके बिगडे तेवर उसका डिब्बा हो गया गोल जिसके बिगडे तेवर उसका डिब्बा हो गया और तियो हार में मैं वरतमान माहोल को इंगित कर रहा हूँ कि अब कि होरी ऐसी खेलो सारे रंग मिला दो अब की होरी ऐसी खेलो, सारे रंग मिला दो, मजहब की दीवार उठे तो उसकी नीव हिला दो, थंडी कर दो हर चिंगारी, होली खेलो रसिया, थंडी कर दो हर चिंगारी, होली खेलो रसिया, खेलो रसिया, हेलो हेलो रसिया, फागन कीफु और अंतिम बंद पढ़ रहा हूं जनता को राजनीती के साथ क्या वेभार करना चाहिए कि जो जनता में हिंदू मुस्लिम वाला रंग उंडेले जो जनता में हिंदू मुस्लिम वाला रंग उंडेले जनता उसकी राजनीती को आगे अब ना झेले उसकी तबियत कर दो खारी होली खेलो रसिया खागुन की फूली फुलवारी ओली खेलो रसी, सच में चिराग जहाँ पर आपने कभी समेलन को शिखर आपने पहुंचाया, जिस शिखर को आपने छुआ है, वहाँ पबस्तिर वह एकी चीज हो सकती है, शम्बू, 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 शम्बू. तो शम्भू शिकर को मैं अमंत्रित करता हूँ और वो अब आएं और आपको फिर एक बार वही रस से डुबोए है बुढिया भी लग रही है जू चंचल सी हसीना बुढिया भी लग रही है जू चंचल सी हसीना जैसे कि स्वाण मुद्रिका में कोई न गीना हर और मौझ मस्ती है रंगों का नूर है अपना तो वैलन्टाइन है फागुन का महीना अपना तो वैलन्टाइन है फागुन का महीना और चार लाइने वर्तमान इस्तिती पर पढ़ता हूँ कि अब ना हो पत्थरों की पतंगों की बात हो अब ना हो पत्थरों की पतंगों की बात हो फागुन का महीना है उमंगों की बात हो लडने से कभी कुछ न मिला है न मिलेगा दंगों की नहीं अब यहां रंगों की बात हो दंगों की नहीं अब यहां रंगों की बात हो और वेट जी ने इतनी बढ़िया कविता सुनाई काले रंग पे इतना कुछ कहने की जोड़ती नहीं थी कह देते एक शंभू उसी पे ही सारी रंगत निकल गया लेकिन उन्होंने सुनाया यह कभी कभी का ही हिदय हो सकता इतना बड़ा इतना विशाल जी बहुत विशाल है से और चिराग उत्तर प्रदेश के मतुरा के बरिज की होली की बात कर रहे थे और होली में तो उत्तर प्रदेश में प्रेम प्रतिवंधित है ही चार लाइने सुनिएगा जूलिफों में उंगलियों को फीराने नहीं देते कलियों के पास भबरे को जाने नहीं देते इतनी सी शिकायत है हमें योगी आप से खुद से न पटी हमको पटान नहीं देते खुद से न पटी हमको पटान नहीं देते भगवान मेरा साथ आप यूँ भी निभाना किसमत के खेल में मुझे ऐसे भी जिताना राहुल के तरा चाहे बीत जाए जवानी लेकिन बुढ़ा पे में अनुप जलोटा बनाना लेकिन बुढ़ा पे में अनुप जलोटा बनाना तो दोनों हाथों में पकड़ पिछ कारी किया ओ लिखेले रसिया दोनों हाथों में पकड़ पिछ कारी किया ओ लिखेले रसिया लाल रंग पीला रंग बैंगनी वनीला रंग उस पे गुलाबी मट मेला चम कीला रंग अंग पे लगाओ मत कपड़ भींगाओ पिया छुटे ना छुडाये रंगों इतना हठीला रंग सारे शिक्वे भूला के कारो यारी किया ओ लिखेले रसिया सारे शिक्वे भूला के करो यारी किया ओहली खेले रसिया दोनों हातों में पकड़ पिछ कारी मोधी जी हो राहू लिया यूपी बाले योगी बाबा देखिये की कैसे ये कुवारे ही है घूमते अब तक बन कर कैसे ये दूलारे घूम रहे ट्रम्प से ये बोली आ के ट्रम्पाइन आरे भाई वहा बताने की जरुवत नहीं कहां से आते हैं ये क्या बात है चार लाइने सुनिये आनंद लीजी सब लिट्टी चोखा खाके जीत आधी तो तुम्हारी हुई खैनी और खाके पूरी जीत आप मान लो ये लिट्टी चोखा खाके आधी जीत तो तुम्हारी हुई खैनी और खाके आप जीत पूरी मान लो चाहते हो यदी कोई और न कसर बच्चे भर के गिलास चार भांग आप छान लो आपको ही फिर वोट देंगे बिहारी देंगे आपको ही वोट फिर बिहारी किया ओलीक्राइरस hayat तोडो हाथों में पाकड़ पिछ कारई किया ओलीकाल के लेड़त य्याशारे शिकवे भूला के करो यारी किया ओलीकर य्यारे वह थिर जीदेंगे और हालीकर भर जुग capitalist फुर्प्ष्यक्रेइब जुग debates मे Supreme प्रताब साब, तमाम कवसमेलों में आप भी अरुन जी और तमाम सारे जो लोग बैठे हैं आपे जाते होंगे और जाएंगे, लेकिन एक बार बताएं, हंड्रड मीटर की दौर कभी कवसमेलन नहीं दोड़ी होगी, यह हंड्रड मीटर की दौर रोड़ा है कवसमेलन, जिस नाम है योगिता चोहान, वो आएं, योगिता जी, स्वागत है आप आप सबको होली की बहुत बहुत शुप कामना है, जी, होली का पर्व है, कुछ कोहारे वैठे हुए हैं, उनकी शादी करवाते हैं, राहुल जी मम्मी से कह रहे हैं, कि सात नहीं हो पाए, फेरे करवा द दो चार, सात नहीं हो पाए, फेरे करवा दो दो चार, कि दुलहन नहीं मिली तो कोई देलवा दो भरतार, जोगीरा सारा रारा, जोगीरा सारा रारा, जोगीरा सारा रारा, जोगीरा सारा रारा, और यूपी में जो साड घूम रहे हैं, कि सारी फसल खेत में खा गए घूम रहे हैं बेल सारी फसल केत में खा गए घुम रहे हैं बेल और गौरक शाय के नामका देखो खेत मुझा होग खेल योगीरा सारारा योगीरा सारारा योगीरा सारा या जा ना और अधक् भंब द्रक्षित से आपके भी चाही हूं वोली का आएक्रेट आपके भी रिष पढ़ना चाहते हूं किक मरे्ट यउन्मत खेलो फाग गठान तल्फागS कि को लेकल न जाए ना दाग सतली यउमत कडू महिन आपकानिव फाग कि चुनर में मेरी जड़े सितारे चुनर में मेरी जड़े सितारे जिससे छुप कर चांद निहारे मैं ब्रश भान दुलारी मोहन तुम हो बादन दुलारे दुनिया देखेगी गएगी बदनामी का राग कनहया यूमत खेलो फाग कनहया और जो राजणी चल लई है कि पपुनितन बुराग सुनाए जाड़ु बाले फाइल दिखाए जाड़ु बाले फाइल दिखाए कि मोदिशाह मदारी बनकर सभी दलों को नाच न चाए सब पर इतने रंग चरे है जो पंक जड़े हो का कनहय यूमत छेलो और अंत में जो डिली में हो तब मैं कहना चाहती हूं कि देख चुकी दुनिया की होरी बरसाने की राधा गोरी यदि होली पर हिदय दुखे तो रहने दो मुझको भी कोरी सोच हैं तो सोने दो सोए ही हैं तो सोने दो मेरे सोए भाग कनही यां मत खेलो राग कनही आम अपने बहुत वहा है बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, जी, अब जो कवी आने वाले हमारे साथ और हमारे बीच में, उनको लोग तो सुनते ही हैं, कवी सम्मेलन मुशायरे में वो तो जाते ही हैं, सचिन जी, लेकिन उनको, उनकी कवीता, उनकी शायरी कवी भी सुनते हैं और यहीं उनका परिच्छा है मैं जान बुलाना चाहता हूं अलिगर से सचिन अगरवाल जिक्राइब अभी दो चार रोज पहले डोनल्ड ट्रम पाए और अरे बहिया दो चार रोज पहले आये और दो दिन बाद ही गए तो हुआ यूं बड़ा हुआ हुआ साप के जुगी जौपनियों को छपाने के लिए दीवार उठा दी गई वहां तक तो ठीक भी था जी अब उसमें एक और चीज हुई के वो दीवार उठते ही उस पे एक जो है जो एड़टाइजमेंट का वो जो लगा दिया गया अब अंदुस्तान में संभव है तो मैं चार पंक्तियां यह से पेश करता हूँ बहुत स्वागत है बहुत स्वागत है सचिन मैं हजिर करता हूँ कि मुश्किल से लाए ट्रंप को मोधी पुकार के मुश्किल से लाए ट्रंप को मोधी पुकार के मेरे यहां भी देखिये कुछ क्या क्या चिपाएगा दीवार चिंके अब कोई क्या क्या चिपाएगा सडकों पर लोग आ गये कपड़े उतारके यहां से सुनियेगा के तरंग देखनें है ट्रंप जी दोबारा आईये रंग देखने है ट्रंप जी दोबारा आईये मेलानिया इवांका को साथ लाइए और महौल इस दफा तो दीवाली के जैसा था, माहौल इस दफा तो दिवाली के जैसा था इस बार मौका देखके हुली पे आईए इस बार मौका देखके हुली पे आईए और चार पंक्तियां और सुनिये जाब के रंगीनिया दिमाग में मौसम की अदा है रंगीनिया दिमाग में मौसम की अदा है डाड़ी सफेद हो गई पर दिल तो जवा ए और चारो तरफ से दिख रही है आज भावियां चारो तरफ से दिख रही है आज भावियां सचीय है अब तो ये फागून का नशाह है और दोचार शेयर अगर आप चाहतों मैं हाजिर करता हूँ कि हालांके अपने बीच में जगडा नहीं रहा लेकिन जुडाओ जैसा था वैसा नहीं रहा हाला कि अपने बीच में जगडा नहीं रहा लेकिन जुडाओ जैसा था वैसा नहीं रहा और गम बाजूओं के कटने का कल्था ना आज है दुख ये है तुमको मुझ पर भरोसा नहीं रहा जगडे के बाद तुमने कुए बाट तो लिए पानी पर अपने गाउं का मीठा नहीं रहा जगडे के बाद तुमने कुए बाट तो लिए पानी पर अपने गाउं का मीठा नहीं रहा और यहां से चार मिसरे और सुन लीजिए जी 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 आपको पुरी राज सुना जा सकता मैं हाजिर करता हूँ मेहनत कशों की सक्त हतेली से कट गई दीवार जो कुए की थी रसी से कट गई और क्या जायका है खून का अपने को क्या पता अपनी तुछummy रोटी से चटनी से कट गया कि अवे हैं में वहत कुप बहुत अछा भूत बहुत कुप कि पूरब के आकाश में रक्तिम उगे पलाश और धीरे धीरे सुबह को सूरज रहा तराश आज अभी बस इतना लेकिन आगे भी अभी बने रही है हमारे साथ क्योंकि होली के रंग विकरें हैं चारों बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सुमच क्योंकि हुआ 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 है